So hey guys, this Arbaaz Khan और गाइस आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि गाइस इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ Shang Chi and the legend of ten rings की रिलीज डेट के बारे में, यानी कि ये मूवी इंडिया में कब रिलीज़ होगी और इसकी हिंदी डब अपडेट के बारे में, और साथ ही इसका ट्रेलर कब आएगा इसके बारे में भी आगे मैं इस वीडियो में बात करूंगा। बट गाइस आप लोगों को मेरा एक काम करना होगा, प्लीज़ जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग अपडेट आप लोग मिस ना कर सकें। सो गाइस इसी के साथ मैं स्टार्ट कर लेता हूँ video. So I hope guys आप लोगों ने शैंग ची का जो ट्रेलर है वो तो देख ही लिया होगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। वेल गाइज अगर बात करें इसके hindi trailer की, सो गाइज अभी ये ट्रेलर नहीं आया है, ये तो सबको पता ही है। सो गाइज इसके बारे में भी बात कर लेते हैं कि शैंग ची मूवी का जो ट्रेलर है वो अब तक रिलीज़ क्यों नहीं किया गया है और साथ ही कोई भी कंफर्मेशन क्यों नहीं है कि ये मूवी तीन सितंबर को रिलीज़ की जाएगी। सो इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है जो कि मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल लेकर समझाना चाहूँगा। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कैप्टन मार्वल जो मार्वल की मूवी थी उसका वेटेज देखा जाए तो वो मार्वल की सारी मूवीज़ में से काफ़ी ज़्यादा लो थी। गाइज मैं उसकी स्टोरी के बारे में बात नहीं कर रहा, उसके वेटेज के बारे में बात कर रहा हूँ, यानी कि उस मूवी की ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में। सो गाइज मार्वल की उस मूवी ने भी इंडिया में पिचासी करोड़ का बिजनेस किया था, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा अमाउंट है। और आप लोग तो जानते ही हैं कि थिएटर जो हैं वो अभी पूरी तरह से नहीं खुल पाए हैं, यानी कि दिल्ली में भी काफ़ी हद तक थिएटर बंद है और साथ ही यूपी में तो कुछ ही जगह थिएटर ओपन है और बाकी स्टेट का भी यही हाल है। ऐसे में मार्वल का इंडिया में मूवी रिलीज़ करने का जो डिसीज़न है उस पर सोचना गलत नहीं है। वेल गाइज ट्रेलर के बारे में बाद में बात करेंगे, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्या ये मूवी तीन सितंबर को इंडिया में रिलीज़ की जाएगी या नहीं। सो गाइज इसके ऊपर मैं आप लोगों को कुछ कंफर्मेशन देना चाहूँगा, जहां पर आप लोग भी देख सकते हैं कि मेरे पास इसको लेकर क्या इन्फॉर्मेशन है। सो गाइज बात की जाए मार्वल के पोस्ट की, जहां पर मार्वल ने शैंग ची के पोस्टर को अपलोड करते हुए लिखा कि इन सिनेमा सून। जी हाँ गाइज, यानी कि ये मूवी सिनेमाघरों में जल्द ही आ रही है और इस पर मार्वल इंडिया ने कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी कि ये मूवी हिंदी में आएगी या नहीं। और गाइज इसी तरह इंडिया के सेकंड पॉपुलर सिनेमा हॉल जिसका नाम है सिनेपोलिस, जो कि डीटी सिनेमा के नाम से भी जाना जाता था, उसने ट्वीट किया कि ये मूवी तीन सितंबर को रिलीज़ की जाएगी, यानी कि ये ट्वीट उसका छः दिन पहले का था। और गाइज दो दिन पहले इंडिया सिनेपोलिस ने दोबारा से ट्वीट किया जहां पर उसने लिखा same as Marvel India in cinema soon, यानी कि ये मूवी जल्द आ रही है। यानी कि आप लोग समझ सकते हैं इन दोनों ने कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी कि ये मूवी इंडिया में रिलीज़ की जाएगी तीन सितंबर को या नहीं। सो गाइज कुछ दिन पहले इसी तरह की इन्फॉर्मेशन जो थी वो बुक माई शो पर भी थी, यानी कि in cinema soon. But guys आज जो है बुक माई शो ने इस चीज़ को अपडेट किया है और गाइज आप लोग इस स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं कि बुक माई शो ने साफ लिखा है कि ये मूवी तीन सितंबर को रिलीज़ की जाएगी इंडिया में। वेल पहले ऐसा नहीं लिखा था।
सो गाइज इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अब मोस्ट प्रोबेबली ये मूवी इंडिया में तीन सितंबर को रिलीज़ की जाएगी। बट गाइज मैं एक बार और आप लोगों को फिर से बता दूं कि मार्वल इंडिया ने अभी कोई भी कंफर्मेशन इसके बारे में नहीं दी है। वेल देखते हैं मार्वल इंडिया इस पर क्या कहता है। बट गाइज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि तीन सितंबर को ये मूवी रिलीज़ की जाएगी, क्योंकि गाइज बुक माई शो ने अपडेट कर दिया है कि ये मूवी तीन सितंबर को रिलीज़ की जाएगी। और गाइज एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस मूवी का ट्रेलर जो है इसी तरह से अगर देखा जाए एक दो हफ्ते में रिलीज़ कर दिया जाएगा हिंदी, तमिल और तेलुगु में। जी हाँ गाइज, क्योंकि ये मूवी हिंदी, तमिल और तेलुगु में रिलीज़ की जाने वाली थी, बट अनफॉर्चुनेटली ट्रेलर जो है वो रिलीज़ नहीं हो पाया हिंदी, तमिल और तेलुगु में। तो गाइज चांसेस हैं कि आने वाले दो हफ्तों में इसका ट्रेलर भी रिलीज़ कर दिया जाए। सो गाइज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये मूवी तीन सितंबर को इंडिया में भी रिलीज़ की जाएगी और साथ ही ये मूवी हिंदी, तमिल और तेलुगु में भी रिलीज़ की जाएगी। हालांकि बुक माई शो ने अभी कोई भी कंफर्मेशन नहीं दी है कि ये मूवी हिंदी में रिलीज़ की जाएगी और तमिल और तेलुगु में। बट गाइज जैसे ही इसका ट्रेलर हिंदी में रिलीज़ कर दिया जाएगा वैसे ही बुक माई शो पर भी अपडेट हो जाएगा कि ये मूवी हिंदी, तमिल, तेलुगु में भी इंग्लिश के साथ रिलीज़ की जाएगी। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। सो इसी के साथ मैं आप लोगों से लेता हूँ अलविदा, और वीडियो अच्छी लगी है so please like, share and subscribe my channel. So thank you guys and thanks for watching.